तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। और यहाँ पर हम बात करने वाले हैं ग्रोथ स्टॉक के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अगर देखिए आप कोई ग्रोथ स्टॉक ढूंढ रहे हैं जो अगले आने वाले पाँच से छः सालों में एक हमको एक्सपोनेंशियल ग्रोथ दिखाए, तो ये जो स्टॉक है डेफिनेटली उस कैटेगरी में आता है। अब इस स्टॉक में यहाँ पर एक बड़ी खबर भी दोस्तों निकल के सामने आ रही है, जिसकी वजह से आज हमको थोड़ा बहुत इसमें तेजी भी देखने को मिली। अब ऐसा नहीं है कि दोस्तों यहाँ पर मैं इसको पहली बार कवर कर रहा हूँ, इसको मैं काफ़ी निचले स्तरों से आपको ऑलरेडी रिकमेंड कर चुका हूँ और आज फिर से एक बार मैं आपको इसके बारे में डिटेल जानकारी देने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। लास्ट में टेक्निकल चार्ट पे बात करेंगे, क्या है इसके बाइंग लेवल और एक ब्रेकआउट होने की संभावना यहाँ पर नजर आ रही है। दोस्तों अभी स्मॉल कैप कंपनी है, लेकिन आने वाले सालों में मुझे लगता है ये एक लार्ज कैप कंपनी बन सकती है। तो कौन सी ये कंपनी है? तो ये कंपनी है दोस्तों Greenpanel. और जी हाँ दोस्तों, इसके बारे में हम पहले भी कई बार चर्चा कर चुके हैं। काफ़ी अच्छी कंपनी है दोस्तों, डिमांड टेलविंड्स के थ्रू ये कंपनी यहाँ पर गुजर रही है, क्योंकि एक ग्रोइंग एक्सेप्टेंस नजर आती है दोस्तों रेडीमेड फर्नीचर में। और ये जो कंपनी है मार्केट लीडर है एमडीएफ में। जी हाँ दोस्तों, एमडीएफ की अगर आप बात करें तो देख सकते हैं largest Indian MDF brand by capacity, तो सबसे ज़्यादा कैपेसिटी है इनके पास करीब करीब फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड की और fourteen lakh eighty thousand five hundred cubic metres per annum installed capacity of India's organised sector as on thirty first March. तो इतनी जो है ऑर्गेनाइज सेक्टर की कैपेसिटी है, उसमें से आप देख सकते हैं पाँच लाख चालीस तो सिर्फ Greenpanel के पास है। तो आप यहाँ सम आइडिया लगा सकते हैं कितनी बड़ी है इंडिया की जो है लार्जेस्ट एमडीएफ ब्रांड है, अ, जो है एमडीएफ प्लेयर है। तो एमडीएफ क्या है? एमडीएफ मतलब मीडियम डेंसिटी फाइबर बोर्ड, जिसके बारे में हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं। और एमडीएफ की अगर हम बात करें दोस्तों, ये जो एमडीएफ का सेगमेंट है लगातार हमको बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, क्योंकि एमडीएफ जो है एक प्रिफर्ड अब चॉइस हो चुका है प्लाईवुड के ऊपर। क्योंकि बेसिकली देखिए एमडीएफ का मार्केट शेयर लगातार बढ़ रहा है। क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि एमडीएफ जो है कॉस्ट एडवांटेज है एमडीएफ के पास, क्योंकि जो कॉस्टिंग है एमडीएफ की वो कम रहती है, ड्यूरेबल भी रहता है। यहाँ पर डेफिनेटली डेंसिटी, कंसिस्टेंट डेंसिटी हमको देखने को मिलती है, जिसको यहाँ पर ट्वीक भी किया जा सकता है, उसको थोड़ा सा मोल्ड भी किया जा सकता है। बल्कि प्लाईवुड थोड़ी सी हार्ड होती है, उसको ज़्यादा टाइम लगता है। और जो पहले ज़माना था खाती को बुला के हम प्लाईवुड का काम करवा रहे हैं, घर में दरवाजे बनवा रहे हैं, फर्नीचर बनवा रहे हैं, अब ऐसा नहीं है। अब रेडीमेड फर्नीचर का ज़माना है और डेफिनेटली रियल एस्टेट का जो मार्केट है वो काफ़ी बूम पे है, रेजिडेंशियल मार्केट डेफिनेटली बूम पे है, इज ऑन द राइज, और सस्टेनेबल ग्रोथ आती हुई हमको देखने को मिल सकती है फ्यूचर में। और शोभन मित्तल जो इनके एम डी सी ई ओ हैं, उनका कहना है दोस्तों यहाँ पर कि आने वाले सालों में हो सकता है कि इनकी जो ग्रोथ है वो 25% के आसपास भी आती हुई देखने को मिल सकती है, अगर यहाँ पर सस्टेनेबल, अ, कंजम्पशन हमको देखने को मिली तो। और इनकी जो और भी चीज़ें हैं, रेशोज, नंबर्स, वर्किंग कैपिटल लगातार इंप्रूव होती हुई जा रही है और कंपनी अपने आप को लगातार डेट फ्री करती जा रही है, डी लेवरेज अपने आप को करती जा रही है। तो अगेन ये सारी दोस्तों जो चीज़ें हैं यहाँ पर दर्शाती है कि जो Greenpanel है अगेन एक अम, अच्छी उभरती हुई कंपनी नज़र आती है।
Arguably the fastest growing brand in the India's interior infrastructure sector, possesses the foresight to be present in space marked by extensive overcapacity, positioned itself as a global MDF brand operating out of India, invested in largest MDF single location capacity in Asia. Green Ply का जो एक इनका जो बिजनेस दोस्तों यहाँ से डीमर्ज हुआ था, एमडीएफ का बिजनेस अलग हो गया था, उसमें Greenpanel ने बहुत ही जल्दी स्केल अप किया। आप देख सकते हैं तीन सालों में ही एक अनप्रेसिडेंटेड सक्सेस इसको देखने को मिली। और अगर देखें pure play brand brand positioning है, एमडीएफ का जो रेवेन्यू था Q two F I twenty one में 76% था, अब बढ़ के 82% हो चुका है। एड्रेसेबल मार्केट देखिए दोस्तों आप कितना बड़ा एड्रेसेबल मार्केट है, 22 बिलियन डॉलर का मार्केट साइज है, जिसमें से 78, 783 करोड़ तो यहाँ पर देखिए एमडीएफ जो, अ, रेवेन्यू रिपोर्ट कर रहा है वो Greenpanel ही कर रहा है। तो करीब स-, मतलब 7-8 ऐसी बड़ी कंपनियां Greenpanel के साइज की ये जो मार्केट साइज है इतना है दोस्तों यहाँ पर केटर कर पाएगी। तो आप समझ सकते हैं कि ये टोटल मैं बता रहा हूँ आपको ऑर्गेनाइज और अन-, अनऑर्गेनाइज सेक्टर को मिला के, तो यहाँ पर मार्केट साइज बहुत बड़ा है, मतलब आप समझ सकते हैं कि एड्रेसेबल मार्केट बहुत बड़ा है, तो यहाँ पर ग्रोथ के जो स्कोप है, हेडरूम है, वो बहुत ज़्यादा है। तो अगेन ये भी एक पॉजिटिव साइन है। डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क देख सकते हैं आप बहुत ज़बरदस्त है, 2084 डीलर्स हैं as on 31 March, 10,000 plus number of retailers हैं, 15 ब्रांचेस हैं पैन इंडिया आप देख सकते हैं अक्रॉस। तो डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क अच्छा है, इनके पास ऑलरेडी लार्जेस्ट कैपेसिटी है, एमडीएफ में मार्केट लीडर हैं और मार्केट साइज जो है अपॉर्चुनिटी साइज यानी कि टोटल एड्रेसेबल मार्केट वो बहुत बड़ा है। तो इसीलिए दोस्तों इसको मैं कई बार कवर करता हूँ। यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ आज की एक अपडेट latest news हमको देखने को मिलती है 27 दिसंबर की। तो इनका यहाँ पर एक जो प्लांट था दोस्तों रुद्रपुर का उत्तराखंड में, वो रिज्यूम हो चुका है ऑन 26/12/2021 और after repair of refinery changes of defective components. तो कुछ यहाँ पर कंपोनेंट्स जो है प्लांट के डिफेक्टिव हो गए थे, उनको रिपेयर किया गया, वापस से रिफाइन किया गया। अब नॉर्मल ऑपरेशन चालू हो चुका है और फुल कैपेसिटी पे ये आपको, अ, जो है, अ, रन करता हुआ देखने को मिल रहा है। तो आने वाले क्वार्टर्स में अगेन नंबर्स में ये रिफ्लेक्ट होता हुआ नजर आएगा इनके रेवेन्यूज में और प्रॉफिटेबिलिटी में। और साथ ही साथ एक पुरानी अपडेट है 15 दिसंबर की, जहां पर इकरा ने दोस्तों यहां पर क्रेडिट रेटिंग अपग्रेड की है। आप देख सकते हैं पहले ए नेगेटिव स्टेबल थी, अब यहाँ पर इकरा ने इसको पॉजिटिव कर दिया है। लॉन्ग टर्म फैसिलिटीज़ की बात कर लीजिए चाहे शॉर्ट टर्म की बात कर लीजिए, आप देखते हैं यहाँ पर इसको अपग्रेड कर दिया है Greenpanel की रेटिंग्स को। रे-, रेटिंग्स इंक्रीज होने का मतलब क्या है, तो डेफिनेटली रेटिंग्स अच्छा होने का मतलब ये है, अगर रेटिंग अच्छी होती है किसी भी कंपनी की तो उनको लोन लेने में, चाहे शॉर्ट टर्म लोन हो चाहे लॉन्ग टर्म लोन हो, उनको यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं आती, आसानी से वो पैसा रेस कर पाते हैं थ्रू डेट। तो ये एक पॉजिटिव अपडेट और हमको देखने को मिलती है। बाकी दोस्तों इसके नंबर्स हम ऑलरेडी कई बार डिस्कस कर चुके हैं। मार्केट कैप स्मॉल कैप है, लेकिन जैसे मैंने आपको बोला पोटेंशियल है इसमें दोस्तों एक लार्ज कैप कंपनी बनने का, और अपने आप को लगातार ये डी लेवरेज कर रहे हैं। मतलब कि पहले 500 करोड़ का डेट था, फिर 400 करोड़ के आसपास हुआ, अब आई थिंक 300 करोड़ के आसपास इनका डेट आ चुका है। तो लगातार डेट कम हो रहा है, प्रमोटर होल्डिंग अच्छी है, free cash flows company generate कर रही है। अगेन ये सारी चीज़ें हैं। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न आप देखें तो एफ आई एस की स्टेक लगातार कम हुए हैं, लेकिन डी आई एस का स्टेक दोस्तों यहाँ पर लगातार बढ़ता जा रहा है। और जैसे मैंने आपको बोला कि जो कंजम्पशन है, जैसे कि गवर्नमेंट ने भी दोस्तों 100 बोला है कि 100 स्मार्ट सिटीज़ का जो यहाँ पर प्लान है वो आता हुआ देखने को मिलेगा। तो रियल एस्टेट और रेजिडेंशियल हाउसिंग थीम जो है एक डेवलपमेंट हो सकता है, मतलब पॉजिटिव डेवलपमेंट होगा इस कंपनी के लिए, सस्टेनेबल ग्रोथ हमको आती हुई देखने को मिलेगी। और एमडीएफ का मार्केट शेयर लगातार बढ़ता ही जा रहा है। जैसे कि हम रेडी टू शिफ्ट की बात करें तो अगर हम देखें डिमांड टेलविंड डेफिनेटली यहाँ पर हमको देखने को मिल रही है। और बेसिकली दोस्तों अगर बात करें तो देखिए जो पहले प्लाईवुड का जो सिस्टम था ना वो अब कम होता जा रहा है लगातार, और एमडीएफ का जो है हमको लगातार यूज़ ज़्यादा बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, क्योंकि एक बेसिकली यहाँ पर कल्चर चेंज होता हुआ नजर आ रहा है, जहाँ पर रेडीमेड फर्नीचर का हमको स्कोप आगे आता हुआ और ज़्यादा बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा। तो ये है दोस्तों सारे फंडामेंटल फाइनेंशियल्स, बाकी आपको मैं ऑलरेडी का, काफ़ी बार डिटेल में बता चुका हूँ कंपनी के बारे में। चलिए यहाँ पर टेक्निकल चार्ट पे चलते हैं और जानते हैं यहाँ पर क्या पोजीशन नजर आ रही है। तो आप देखें दोस्तों एक कंसोलिडेशन जोन में ये स्टॉक हमको देखने को मिल रहा है और नीचे अगर आप देखें धीरे-धीरे वॉल्यूम भी बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं, तो एक कंसोलिडेशन जोन का पॉसिबल ब्रेकआउट हमको होता हुआ नजर आ सकता है। यहाँ पर एक मेजर रेजिस्टेंस आपको देखने को मिल रहा है इस लेवल पे करीब करीब 426 के आसपास। पहले यहाँ टेस्ट हुआ रेजिस्टेंस, फिर यहाँ टेस्ट हुआ, अगेन ये वापस रेजिस्टेंस को टेस्ट कर रहा है। हो सकता है नीचे आ जाए, पूरी पॉसिबिलिटी है रेजिस्टेंस वापस से यहाँ पर जो है लेकर ये नीचे आ जाए, लेकिन जितना नीचे आएगा दोस्तों यहाँ पर हमको डेफिनेटली अगर आपका कन्विक्शन है बिजनेस मॉडल पे लॉन्ग टर्म का नजरिया है, आने वाले समय में प्लाईवुड इंडस्ट्री में एमडीएफ की अगर आपको लगता है कि स्कोप बढ़ेगा, जैसे कि मैं बता चुका हूं आपको विद डेटा मैं पुराने वीडियोस में बता चुका हूं, मुझे लगता है बढ़ेगा, तो यहाँ पर ये कंपनी पर आपको हर डिप पे ऐड करना चाहिए। और अगर आपका लॉन्ग टर्म का नजरिया है तो आपको करंट मार्केट प्राइस पे थोड़ी सी ट्रैकिंग पोजीशन यहाँ पर लेनी लेनी चाहिए और अगले क्वार्टर्स के नंबर से इसको इसको ट्रैक करना चाहिए। नंबर अच्छे आते रहेंगे तो आपको अपनी पोजीशन को बढ़ाता जाना है। एक अपवर्ड पिरामिडिंग नाम की दोस्तों एक टर्म होती है, मतलब कि कंपनी अच्छी हो, बिजनेस मॉडल अच्छा हो, अगर एक्सपेंशन प्लान्स कंटिन्यू आ रहे हैं, मैनेजमेंट अपने ग्रोथ को लेकर काफ़ी ज़्यादा फोकस्ड है, तो अच्छी कंपनियों में आपको अपवर्ड एवरेजिंग करनी चाहिए, जिसको अपवर्ड पिरामिडिंग भी बोलते हैं। तो वो एक अच्छी मेरे ख्याल से स्ट्रेटजी होती है। विनर्स को दोस्तों यहाँ पर ट्रेल करना चाहिए, ना कि लूजर्स को। तो मेरे ख्याल से विनर्स की कैटेगरी में आता है Greenpanel इंडस्ट्रीज। तो आई होप ये वीडियो दोस्तों आपको अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक करके अप्रिशिएट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी प्रकार के बेहतरीन रिसर्च बेस्ड कंटेंट के लिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.